हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Shree Shyam Classes के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, अपन पशु परिचर, Animal Attendant और दोस्तों जो Veterinary से संबंधित जैसे कि आपका एसएसबी, बीएसएफ, Veterinary, इन सभी के लिए दोस्तों मोस्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की क्लासेज लेकर के आते रहते हैं। अगर आप भी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आज पहली बार जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि Veterinary से जुड़ी हुई हर एक वैकेंसियों के बारे में और एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां सबसे पहले आप तक आ सके। आज का पहला प्रश्न है अपना कि निम्न में से किस पशु के दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है? गाय के में, भैंस में, भेड़ में या बकरी में? तो दोस्तों जो सर्वाधिक वसा होती है ये भेड़ के दूध में दोस्तों होती है। कितनी होती है? लगभग दोस्तों 7.9 के लगभग दोस्तों भेड़ के दूध में वसा होती है। बात करें गाय के दूध में तो दोस्तों गाय के दूध में होती है 4.14 के लगभग। भैंस के दूध में बात करें तो दोस्तों भैंस का जो दूध होता है इसकी जो वसा का प्रतिशत होता है ये होती है दोस्तों 7.3%। और बात करें बकरी के दूध में दोस्तों 4.25 के लगभग इसकी वसा होती है। तो दोस्तों सर्वाधिक किस पशु की होगी? भेड़ के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि पशुओं की आयु गणना की जाती है। जो पशु होते हैं दोस्तों इनकी आयु का आप अनुमान किससे लगा सकते हैं? उनकी दांतों की संख्या से, शरीर के आकार से, दुग्ध उत्पादन से या पूंछ की लंबाई से। तो दोस्तों जो पशुओं का आयु होती है ये उनके दांतों को गिनकर के दोस्तों अनुमान लगाया जा सकता है। और दोस्तों दूसरे प्रकार के बारे में बात करें तो जो पशु के सींगों की वलय होती है उनके आधार पर भी दोस्तों पता लगाया जा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि पशुओं में प्रजनन किस प्रकार का होता है। जो पशु होते हैं उनमें प्रजनन किस प्रकार का होता है? प्राकृतिक प्रजनन, कृत्रिम जनन या भ्रूण प्रत्यारोपण। तो दोस्तों तीनों के तीनों तरीकों से पशुओं में दोस्तों प्रजनन किया जा सकता है। तो ऑल ऑफ these उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि राजस्थान में कितने राज्य स्तरीय पशु मेले मेलों का आयोजन किया जाता है? दोस्तों राजस्थान के अंदर टोटल जो राज्य स्तरीय यानी स्टेट लेवल की जो पशु मेले हैं वो दोस्तों 10 पशु मेले। कितने पशु मेलों का आयोजन किया जाता है? 10 पशु मेलों का। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। तो दोस्तों जो निम्न बिंदु आपको दिए गए हैं उनको मिलाना है। तो सबसे पहले बात करेंगे दुग्ध उत्पादन के बारे में कि राजस्थान में कितना दुग्ध उत्पादन होता है। तो दोस्तों लगभग राजस्थान के अंदर बत्तीस हजार दो सौ पैंसठ पॉइंट सत्तर हजार टन दोस्तों राजस्थान के अंदर दुग्ध उत्पादित किया जाता है। ठीक है, बात करें इसकी मीट के बारे में, तो दोस्तों जो मीट है राजस्थान के अंदर दो सौ इक्कीस पॉइंट जीरो वन हजार टन जो है मांस का उत्पादन किया जाता है। बात करते हैं ऊन के बारे में, तो दोस्तों जो राजस्थान के अंदर जो ऊन है एक सौ पचपन पॉइंट बहत्तर किलोग्राम जो ऊन है दोस्तों राजस्थान के अंदर उत्पादित की जाती है। बच गया आपका एग उत्पादन यानी अंडे उत्पादन कितने हैं, तो राजस्थान के अंदर दोस्तों दो हजार छह सौ अट्ठासी पॉइंट चालीस मिलियन दोस्तों अंडे उत्पादित किए जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। एक तरफ आपको गाय की नस्ल दी गई है, एक तरफ दोस्तों प्रति ब्यात उनका दुग्ध उत्पादन दिया गया है। तो सबसे पहले दोस्तों अपन बात करते हैं जो राठी गाय होती है इसका प्रति ब्यांत के हिसाब से कितना दुग्ध होता है। तो दोस्तों जो राठी गाय होती है ये अपने एक ब्यांत में दोस्तों 1200 से 1500 लीटर प्रति ब्यांत में दूध देती है। बात करें मेवाती के बारे में, तो दोस्तों जो आपकी मेवाती गाय होती है ये 800 से 12 लीटर एक ब्यांत में दोस्तों दुग्ध देती है। बात करें एचएफ यानी होलिस्टियन फ्रीजियन गाय के बारे में, तो दोस्तों यह अपने पूरे ब्यांत काल में एक ब्यांत की दोस्तों बात कर रहे हैं 6000 लीटर दूध दे सकती है। बात करें जर्सी के बारे में, तो दोस्तों जो जर्सी गाय है ये अपने पूरे ब्यांत में दोस्तों 4000 से लेकर के 4200 लीटर दूध एक ब्यांत में दोस्तों उत्पन्न कर सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि नर पशु में मुख्य प्रजनन अंग कौन सा होता है। जो नर पशु होता है, मेल होता है, मेल एनिमल में मुख्य प्रजनन ऑर्गन कौन सा होता है? अंडाशय, वृषण, शुक्रवाहिनी या शिश्न। तो दोस्तों जो मुख्य प्रजनन अंग होगा ये तो दोस्तों होगा वृषण, यानी टेस्टिस जो होते हैं दोस्तों ये नर पशु के मुख्य प्रजनन अंग होगा। बाकी जो आपका शिश्न होगा, शुक्रवाहिनी होंगी, ये दोस्तों सहायक जनन ग्रंथ के रूप में आते हैं। बात करेंगे दोस्तों फीमेल महिला के अंदर कौन सा होता है, तो दोस्तों अंडाशय जो होता है ये मादा के अंदर होता है, ओवरी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्न को सम्मिलित कीजिए। तो दोस्तों एक तरफ तो आपको पशु मेले दिए गए हैं, दूसरी तरफ दिए गए हैं संबंधित नस्लें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कार्तिक पशु मेला कौन सी नस्ल के लिए दोस्तों आयोजित करवाया जाता है। तो दोस्तों यह गिर नस्ल के लिए आयोजित करवाया जाता है कार्तिक पशु मेला, जो कहां पर लगता है? पुष्कर अजमेर के अंदर दोस्तों यह लगाया जाता है। बात करें दूसरे नंबर पे गोमती सागर पशु मेला, तो दोस्तों ये जो गोमती सागर पशु मेला है यह मालवी नस्ल के लिए आयोजित किया जाता है, यानी जो गोमती सागर पशु मेला है इसमें कौन सी नस्ल के पशु आते हैं? मालवी नस्ल के। ठीक है, बात करते हैं वीर तेजाजी पशु मेला, तो दोस्तों यह नागौरी नस्ल के लिए लगाया जाता है। बच गया आपका जसवंत पशु मेला जो दोस्तों भरतपुर के अंदर लगता है, कौन सी नस्ल के लिए? हरियाणवी नस्ल के लिए लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल कौन सी होगी? तो दोस्तों जो एच एफ होती है दोस्तों ये विदेशी गायों की नस्ल है दोस्तों एच एफ। ठीक है, अगर बात करेंगे देसी की तो देसी में दोस्तों आ जाएगी कौन सी? साहिवाल नस्ल की जो है ये तो देसी में आ जाती है। अगर वैसे साहिवाल ऑप्शन में नहीं दे रखा हो, पूछ लिया जाए कि गायों में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय, तो दोस्तों एच एफ हो गई। बात करें देसी गायों में तो देसी गायों में दोस्तों साहिवाल रहेगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि नाबार्ड के द्वारा अनुसार भारत में ऊंटों की कुल कितने पंजीकृत नस्लें हैं? तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं टोटल तो कितनी नस्लें रखी गई हैं, 212 के लगभग दोस्तों देसी नस्लों का पंजीकृत किया जा चुका है, जिसमें से दोस्तों ऊंटों की कितनी पंजीकृत नस्लें रहेंगी, 9 जो नस्लें हैं दोस्तों ये ऊंटों की रहने वाली है। बाकी एक बार फिर से बता देता हूं, एक नस्ल हस्की है, एक नस्ल याक की रहने वाली है, दो नस्लें दोस्तों डाक की रहती हैं और तीन नस्लें हैं कुत्ते की, तीन ही नस्लें होती है डोंकी गधे की, सात नस्लें होती हैं हॉर्स घोड़े की, नौ हो गई आपकी दोस्तों ऊंट की। बात करें फिर तेरह नस्लें होती हैं सुअर की, पिग की, उन्नीस नस्लें होती हैं आपकी दोस्तों फाउल मुर्गियों की, तिरपन नस्लें होती हैं गायों की नस्ल, बीस नस्ल भैंस की होती है, फोर्टी फोर चौवालीस नस्लें भेड़ों की होती हैं और थर्टी सेवन यानी सैंतीस नस्लें जो होती हैं दोस्तों गोट बकरी की होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। एक तरफ आपको दोस्तों पशु दे रखे हैं, दूसरी तरफ उनके मांस का नाम दिया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो बकरी का मांस होता है, मीट होता है दोस्तों, उसे चेवन बोला जाता है। क्या बोलते हैं बकरी के मांस को? चेवन। ठीक है, बात करें भेड़ के मा-, मांस के बारे में दोस्तों, जो भेड़ का मांस होता है उसे मटन बोला जाता है। बात करें हिरण, हिरण के मांस को दोस्तों वेनसिन बोला जाता है। बात करें फोर्थ नंबर पर भैंस यानी बफेलो के भैंस को दोस्तों बफन या फ्लैश भी बोला जाता है। ठीक है, इसी प्रकार से दोस्तों क्वेश्चंस पाने के लिए जुड़े रहें आपके अपने YouTube channel Shree Shyam classes के साथ में, और दोस्तों क्लासेस को लास्ट तक जरूर पूरा देखा करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि बकरे में नाड़ी दर प्रति मिनट कितनी होती है। तो दोस्तों जो बकरियां होती हैं, भेड़ बकरी दोनों के अंदर दोस्तों नाड़ी पल्स रेट समान होती है, सत्तर से अस्सी जो होती है दोस्तों ये बकरियों की होती है। बात करें साठ से पैंसठ, तो दोस्तों जो साठ से पैंसठ होती है नाड़ी दर, ये होती है आपकी किसकी? सुअर की। किसकी होती है? पिग। ठीक है, बात करें चालीस से पैंतालीस, तो दोस्तों चालीस से पचास जो होती है आपकी गाय की रहती है।
और बात करें 80 से 100 यानी ये आपकी डॉग की हो जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि अंडा उत्पादन में मुर्गी की कौन सी नस्ल का विश्व में प्रथम स्थान है? कि जो अंडा उत्पादन है मुर्गी की कौन सी नस्ल का विश्व में सबसे पहला स्थान है? तो दोस्तों जो मुर्गी की व्हाइट लेगोर नस्ल होती है इसका विश्व में अंडा उत्पादन करने के लिए सबसे प्रथम स्थान है मेरे दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि टिम्पेनाइटिस यानी आफरा एक प्रकार का रोग होता है। जो टिम्पेनाइटिस होता है यानी आफरा होता है एक रोग होता है, जीवाणु जनित, विषाणु जनित, फफूंदी जनित या आहार जनित। तो दोस्तों आफरा खाने की गड़बड़ी से पैदा होता है, यानी जो आहार होता है आहार जनित रोग होने से दोस्तों आफरा आता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए गए कि दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? जो दोस्तों अविका नगर, तो दोस्तों ये तो आपका भेड़ के लिए है। जो आपका मखदूम है दोस्तों, ये दोस्तों राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान यहाँ पर स्थित होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, सर्वप्रथम नवजात बछड़ों बछड़ियों को पिलाना चाहिए। दोस्तों आप सभी को पता है कि सर्वप्रथम सबसे पहले बछड़ों को यानी नवजात शिशुओं को क्या पिलाया जाता है? खीस पिलाया जाता है, जिसमें दोस्तों क्या होता है, कोलोस्ट्रियम बोला जाता है, या दोस्तों आप इसे खीस भी बोल सकते हैं। दोस्तों ये खीस जो होता है ये नवजात शिशुओं के लिए एक प्रकार का दोस्तों अमृत का कार्य करता है। किसका कार्य करता है? अमृत का कार्य करता है जो खीस होता है, माँ का सर्वप्रथम दूध। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि ट्रोकार कैनुला किस रोग से संबंधित होता है? तो दोस्तों जो ट्रोकार कैनुला है ये टिम्फेनाइटिस यानी आफरा से संबंधित एक उपकरण है। दोस्तों जो ट्रोकार कैनुला होता है ये एक प्रकार का उपकरण है, ये किसी दवा का नाम नहीं है। ये दोस्तों पशु के शरीर में जब आफरा हो जाता है तो दोस्तों उसमें छेद कर करके गैस को बाहर निकालने के काम में आता है ट्रोकार कैनुला। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि बकरी की कौन सी नस्ल नागौर से उत्पन्न मानी जाती है? कि बकरी की कौन सी नस्ल है जिसका उत्पन्न दोस्तों नागौर से माना जाता है? तो परबतसरी जो बकरी की नस्ल है इसका उत्पादन दोस्तों यानी उत्पन्न जो है ये उत्पत्ति क्षेत्र नागौर से माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि हिप्पर खालिस्तान को क्या कहा जाता है, यानी हिप्पर जो होती है क्या होती है? तो दोस्तों बता दूं मैं आपको, जो हिप्पर होती है अपने प्रसव से पहले जो युवा मादा होती है उसे दोस्तों हिप्पर बोला जाता है, यानी जिसने अभी तक एक भी बार बच्चे को उत्पन्न नहीं किया हो, यानी ब्याई नहीं हो, यानी प्रसव से पहले जो युवा मादा होती है उसे दोस्तों हिप्पर के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि मुर्गी में कुल दांतों की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों मुर्गी में जो दांत होते हैं ये अनुपस्थित होते हैं। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कि मुर्गी के अंदर दांत अनुपस्थित होते हैं। ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ताजे दूध का पीएच मान कितना होता है? दोस्तों जो दूध होता है उसका जो पीएच मान होता है ये 6.7 से लेकर के दोस्तों 7 के लगभग होता है ताजे दूध का पीएच मान। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा, 6.7 जो होता है ताजे दूध का दोस्तों पीएच मान होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, भैंस में गर्भावधि का समय कितना होता है? तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं गर्भावधि। तो दोस्तों जो पशु भैंस होती है, बफेलो होती है, इसका जो गर्भकाल होता है ये 10 माह यानी 10 मंथ प्लस दोस्तों 10 डेज यानी 10 दिन का होता है। तो दोस्तों कैलकुलेटिंग कर लेंगे तो दोस्तों 310 दिन के लगभग जो भैंस की गर्भावधि होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, मल्लीनाथ पशु मेला कब से कब तक आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों जो मल्लीनाथ पशु मेला है ये तिला तिलावड़ा बालोतरा बाड़मेर के अंदर दोस्तों लगता है। ठीक है, बात करते हैं अभी कब से कब तक लगता है। तो दोस्तों चैत्र कृष्ण एकादशी से लेकर के यह चैत्र शुक्ल एकादशी तक दोस्तों लगता है मल्लीनाथ पशु मेला। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि गाय व भैंस में नाड़ी दर ज्ञात करने का उचित जगह कौन सी होती है? जो आपकी गाय व भैंस में दोस्तों नाड़ी दर होती है, ये दोस्तों याद करने का जो सबसे उचित स्थान होता है ये कौन सा होता है दोस्तों? कोक्सियल धमनी से दोस्तों इनके अंदर ये ज्ञात की जाती है। फेशियल धमनी होती है दोस्तों, जो फेशियल धमनी होती है इसमें दोस्तों घोड़ी में किया जाता है। और बच गई आपकी सी फीमोरल धमनी, तो इसमें दोस्तों कुतिया, भेड़, बकरी जो छोटे पशु होते हैं इनमें दोस्तों फीमोरल से किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि मुर्गी के शरीर का तापमान खालिस्तान होता है। तो दोस्तों जो मुर्गी होती है इसके शरीर का तापमान 107 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। कितना होता है? 107 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, बात करें दोस्तों जो गाय का होता है 101 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है और 98.2 होता है दोस्तों आपका होता है हाथी का। ठीक है, और बात करें ऑप्शन नंबर सी पैंसठ डिग्री फ़ारेनहाइट, तो दोस्तों ये किसी भी जानवर का नहीं होता है, यहाँ पे दोस्तों जानवर जमने लग जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से वीनिंग किससे संबंधित होती है? तो दोस्तों जो वीनिंग होती है ये किससे संबंधित होती है? तो दोस्तों नवजात बछड़ों को मां से अलग करना और दोस्तों उनके पालन पोषण करना ही वीनिंग कहलाता है। यानी एक समय ऐसा आता है कि पशुओं को मां से अलग कर दिया जाता है, बछड़ों को दूध से छुटा दिया जाता है। तो दोस्तों दूध से अलग करने यानी छुटा देना ये वीनिंग कहलाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, कीटोसिस जुगाली करने वाले की एक बीमारी है जो किसके कारण होती है? जो कीटोसिस होती है जुगाली करने वाली पशु की एक बीमारी होती है। और दोस्तों जो बीमारी होती है किसके कारण से होती है? तो दोस्तों जो कार्बोहाइड्रेट और वाष्पशील फैटी एसिड होती है दोस्तों उनका बिगड़ा हुआ उपापचय होता है, इसी के कारण दोस्तों कीटोसिस नामक बीमारी होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि मवेशियों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? जो मवेशी होती है यानी आपको मवेशी अगर दे दिया जाए तो दोस्तों समझ जाना कि इसमें गोवंश कैटल की बात की जा रही है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं मवेशी के अंदर दोस्तों डी यानी 60 राइट आंसर हो जाएगा, 60 होते हैं। बात करते हैं हम दोस्तों छियालीस गुणसूत्र, तो दोस्तों ये मानव में होते हैं। किसके अंदर होते हैं? मानव में। ठीक है, पचास गुणसूत्र किसमें होते हैं? भैंस में होते हैं। अब भैंस भी दोस्तों किस प्रकार की भैंस में होते हैं? तो दोस्तों जो आपकी नदीय भैंस होती है, नदी रिवर बफेलो होती है, उसके अंदर तो पचास होते हैं, और जो दलदली होती है उसके अंदर दोस्तों अड़तालीस होते हैं। बात करें चौवन की, तो चौवन जो होते हैं आपके सिप भेड़ के अंदर दोस्तों रहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कौन सी भैंस के सींग छोटे व जलेबी के आकार के मुड़े हुए होते हैं? इस प्रकार से दोस्तों कुछ मुड़े हुए सींग होते हैं। तो दोस्तों ये किस प्रकार की भैंस में होती है? तो दोस्तों जो आपकी मुर्रा भैंस होती है इसमें दोस्तों ये मुड़े हुए सींग होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि पशुओं में आंतरिक परजीवी मारने के लिए कृमिनाशक दवा पिलानी चाहिए। तो दोस्तों लगभग तीन से चार महीनों के अंदर दोस्तों पशुओं में आंतरिक परजीवी मारने के लिए जो कृमिनाशक दवा होती है इसको दोस्तों पिलाते रहना चाहिए। तो दोस्तों वर्ष में एक बार, प्रत्येक माह वर्ष में दो बार या दो वर्ष में एक बार। तो दोस्तों इसमें वो दो से तीन से चार महीनों का ऑप्शन नहीं दे रखा है, तो कम से कम वर्ष में दो बार हमें पिला देनी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे राइट आंसर आंसर हो जाएगा। वैसे तो लगभग दोस्तों तीन से चार महीनों में एक बार पिला देनी चाहिए, लेकिन कम से कम वर्ष में दो बार जरूर पिलानी चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जानवर जुगाली करता है? सुअर, मुर्गा, कुत्ता या दोस्तों भैंस। तो दोस्तों आप सभी को पता है ऑप्शन नंबर डी जो बफेलो होती है दोस्तों जुगाली करती है, बाकी के ये पशु दोस्तों जुगाली नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि रूमंती पशुओं में स्थायी दांतों की कुल संख्या कितनी होती है? जो रूमिनेंट्स पशु होते हैं तो इनके अंदर दोस्तों दांतों की संख्या कितनी होती है?
थर्टी थ्री यानी बत्तीस दांत होते हैं दोस्तों। कितने होते हैं? बत्तीस रूमिनेंट्स पशुओं के अंदर टोटल दांत होते हैं स्थायी, ठीक है, टेम्परेरी नहीं होते हैं, स्थायी होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। एक तरफ आपको पशु दिया गया है, एक तरफ उनकी प्रसव की क्रिया दी गई है। तो सबसे पहले बात करते हैं भैंस। तो दोस्तों भैंस की जो प्रसव क्रिया होती है, भैंस की प्रसव क्रिया क्या होती है? सर्विंग बोला जाता है, ठीक है। भेड़ की बात करें तो दोस्तों जो भेड़ की प्रसव क्रिया होती है उसे लैम्बिंग बोला जाता है। बात करें घोड़ी की तो दोस्तों जो घोड़ी की प्रसव क्रिया होती है ये फोलिंग बोली जाती है। और बात करें मुर्गी के अंडे देने की जो प्रक्रिया होती है प्रसव क्रिया, उसे लेइंग बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि किस बीमारी में पशु का पोस्टमार्टम नहीं किया जाता है। तो दोस्तों जो एंथ्रेक्स बीमारी होती है इसके अंदर पशु का पोस्टमार्टम नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से गाय में जन्म से पांच वर्ष के बाद सींग पर कितने छल्ले बनते हैं? तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले तो पशु में कि प्रथम छल्ला कब बनता है। तो दोस्तों जो एक प्रथम छल्ला होता है तीन साल पे बनता है, ठीक है। प्रथम छल्ला कब बनेगा? तीन साल का पशु हो जाएगा जब एक छल्ला कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों प्रत्येक साल पर एक एक छल्ला बनता जाता है। तो दोस्तों एक बार फिर से बात करते हैं कि जन्म से पांच वर्ष पर के बाद में सींग पर कितने छल्ले होंगे, यानी जो तीन वर्ष का हो गया तो एक छल्ला हो गया, फिर दोस्तों एक साल बढ़ा देंगे चार हो गया, चार साल का हो गया दो, दो छल्ले हो गए, और पांच का होगा तो दोस्तों तीन छल्ले हो जाएंगे। कितने? ऑप्शन नंबर सी थ्री छल्ले दोस्तों होंगे पांच साल की आयु पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि गाय की गिर नस्ल मुख्यतः पाई जाती है। तो दोस्तों जो गाय की गिर नस्ल होती है ये राजस्थान व गुजरात के गिर फॉरेस्ट के अंदर दोस्तों सर्वाधिक आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में कुल बकरियों की संख्या कितनी है? जो आपकी बीसवीं पशु गणना है दोस्तों उसके अंतर्गत जो बकरियों की संख्या है वो कितनी है? तो दोस्तों बीस पॉइंट चौरासी मिलियन बीसवीं पशु गणना के दौरान राजस्थान में बकरियों की दोस्तों कुल संख्या का अनुमान लगाया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, राठी गाय किसका संकरण होती है? तो दोस्तों जो राठी गाय होती है आपकी, यह है सिंधी, साहिवाल और थार पारकर, इन तीनों का दोस्तों संकरण होती है। राठी गाय किसका संकरण होती है? सिंधी, साहिवाल और थारपारकर का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि दो भागों में बटा हुआ खुर होता है। तो दोस्तों घोड़ी में, घोड़े में, हाथी में, भेड़ में, दोस्तों जेब्रा के अंदर। तो दोस्तों जो भेड़ होती है आपका, इसका जो खुर होता है पोलीपेड होता है, यानी एक या एक से अधिक वाह दो या दो से अधिक भागों में बटा हुआ होता है, जिसे पॉलीपेड कहते हैं। बाकी के जो जानवर है दोस्तों ये सीलो पेड़ पशु होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बकरी में मध्य चक्कर की अवधि कितने दिनों की होती है दोस्तों? तो जो बकरी होती है इसमें जो मध्य चक्कर होता है दोस्तों ये बीस दिनों का होता है। बाकी जो पशु हैं दोस्तों इनके अंदर इक्कीस दिन का होगा। बात करें आपकी सत्रह दिन का किसमें होगा, तो भेड़ में होगा। ठीक है, बात करें तेईस दिन का, तो दोस्तों तेईस दिन का जो होता है ये कौन से पशु में होता है? ऊंटनी के अंदर होता है दोस्तों। किसके अंदर होता है? टोल्डी ऊंटनी के अंदर होता है। बाकी के जो पशु बच गए उनमें इक्कीस दिनों का होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से असत्य विकल्प को छांटिए। तो सबसे पहले बात करेंगे गाय में गर्भकाल की अवधि कितनी होती है? लगभग नौ माह नौ दिनों की होती है। तो दोस्तों लगभग दो सौ अस्सी दिन हो जाएंगे, ये आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों बात करें भेड़ में गर्भकाल की अवधि कितनी होती है, तो दोस्तों ये आपका गलत होता है। भेड़ में दोस्तों एक सौ पैंतालीस दिन के लगभग होता है। ठीक है, ये आपका गलत हो जाएगा। बाकी आपका ऊंटनी में गर्भकाल तीन सौ नब्बे दिनों का होता है, ये भी सही है। भैंस की बात करें तो ये भी सही रहेगा दोस्तों। Option number B right answer हो जाएगा, जो इसमें रॉन्ग कथन रहने वाला है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, रूमिनेंट्स पशुओं में आमाशय के कुल कितने भाग होते हैं? जो रूमिनेंट्स होते हैं दोस्तों इनमें जो आमाशय के चार भाग होते हैं, कौन कौन से होते हैं दोस्तों? पहला तो आपका होता है रूमन, दूसरा होता है रेटिकुलम, तीसरा होता है एमोज्म और चौथा होता है एबोमेज्म। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक कुबड़ वाले ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो दोस्तों जो एक कुबड़ वाला ऊंट होता है उसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? कैमिलस ड्रोमिडेरियस होता है। बैक्टीरियंस जो होता है दो कुबड़ वाला होता है और एक कुबड़ वाला दोस्तों कैमिलस, कैमिलस ड्रोमिडेरियस। कैप्रा इडिकस बकरी को बोला जाता है, ये दो कुबड़ वाला ऊंट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीसवीं पशु गणना के अनुसार देश में कुल पशु संपदा कितनी रहेगी? तो दोस्तों देश में जो पशु संपदा है कुल पाँच सौ पैंतालीस पॉइंट पाँच सात मिलियन है दोस्तों, ठीक है। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखेंगे आज की क्लास का, दुग्ध दोहन की सर्वोत्तम विधि कौन सी होती है? तो दोस्तों जो पूर्ण हस्त विधि होती है ये दुग्ध दोहन की सबसे अच्छी विधि बताई गई है। जो अंगूठा विधि है दोस्तों ये सबसे बेकार विधि है। कौन सी? सबसे खराब या बेकार विधि है। बात करें चुटकी विधि तो दोस्तों छोटे थन वाले पशुओं के अंदर ये विधि से दूध निकाला जाता है। तो दोस्तों इसी तरीके से क्लासेस आप पाने के लिए जुड़े रहें Shree Shyam Classes के साथ में और इसी तरीके से अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। सभी भाइयों के पास में चैनल को शेयर साझा जरूर करते रहे। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।